अस्सलाम वालेकुम welcome back to channel cook with Salma. तो आज हम बनाने वाले हैं बेंगलुरु की ट्रेडिशनल डिश कट मटन के कोफ्तों के साथ। एकदम ब्राउन और थिक कट आज हम बनाएँगे। तो उसके लिए हमने एक के जी kulthi को गलाकर पानी को स्ट्रेन कर लिया है। स्ट्रेन किए हुए पानी को दो दिन से पकाकर थिक कर लेंगे। इससे ग्रेवी भी थिक हो जाएगी और टेस्ट भी अच्छा आएगा। आप चाहें तो जब आप कट बना रहे हैं तभी आप पकाकर थिक कर सकते हैं। हमने फिर से रख लिया है गर्म होने के लिए थोड़ी देर तक। चलिए मसालों की तरफ़ देख लेते हैं। दो स्लाइस की हुई प्याज ले लेंगे, थोड़ा सा लहसुन, थोड़े से अदरक, थोड़ी सी धनिया, वन टीस्पून ज़ीरा, हाफ़ टी स्पून मेथी। और गरम मसालों में हम ले लेंगे तीन लौंग, थोड़ी सी दालचीनी का टुकड़ा, तीन इलायची। हम ज़ीरा और मेथी को भून लेंगे। चलिए फ्रेंड्स भून लेते हैं। ज़ीरा और मेथी की थोड़ी स्ट्रॉन्ग खुशबू आने तक भून लेंगे। अब हम इसको साइड कर लेंगे और इसी कढ़ाई में टू टीस्पून तेल डाल के सभी इंग्रेडिएंट्स को डाल लिया है। अब गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे सभी इंग्रेडिएंट्स अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। अब हम इन सभी चीज़ों को डालकर ग्राइंड कर लेंगे। हमारा कट यहाँ पे गर्म हो चुका है। अब हम इसमें ग्राइंड किए हुए मसाले डाल लेंगे। हमने इसमें ज़ीरा, मेथी और सभी चीज़ों को डालकर ग्राइंड कर लिया था। अब हम इसमें टू टीस्पून लाल मिर्च पाउडर डाल लेंगे। हाफ़ टी स्पून हल्दी डाल लेंगे। सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। नमक हमने पहले ही डाल दिया था। आप देख सकते हैं हमारे कट की कंसिस्टेंसी थोड़ी गाढ़ी हो चुकी है। जब हम इसमें टमाटर की प्यूरी डालेंगे ये और भी गाढ़ी हो जाएगी। हम यहाँ पे एक के जी टमाटर ले लेंगे। थोड़ा सा कटा हुआ नारियल है, इसको हमने भून कर हरा मसाला के साथ ही ग्राइंड कर लिया है। ये थोड़ी सी इमली ले लेंगे। टमाटर को डालकर ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड कर लिया है, अब ग्रेवी में डाल लेंगे। अब हम इसमें इमली का पल्प ऐड कर लेंगे। ऑलमोस्ट सभी मसाले चले गए हैं कट में। अब हम कोफ्ते बना लेंगे। तो कोफ्तों के लिए हमें चाहिए होगा मटन का कीमा, थोड़े से फ्राइड चना दाल 50 ग्राम्स, दो कटी हुई प्याज, थोड़ी सी हरी धनिया, टू टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। सभी इंग्रेडिएंट्स को डालकर ग्राइंड कर लेंगे। एक बोल में धुला हुआ कीमा डाल लिया है, ग्राइंड किया हुआ मसाला डाल लिया है। अभी एक टीस्पून लाल मिर्ची पाउडर डाल लेंगे, हाफ़ टी स्पून हल्दी डाल लेंगे और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल लेंगे। फ्राइड चना दाल को पीस लिया है, कीमे में डाल लेंगे। अब सभी चीज़ों को मिलाकर गूंद लेंगे। कीमे को अच्छे से गूंदने से कोफ्ते फूटेंगे नहीं।
तो हमने कोफ्ते बना लिए हैं। अब इन कोफ्तों को ग्रेवी में डाल लेंगे। हमने यहाँ पे फ्लेम को लो कर लिया है। फास्ट फ्लेम पे नहीं करना है, वरना कोफ्ते फुट सकते हैं। अगर रेसिपी अच्छी लग रही हो तो लाइक का बटन दबाइएगा और सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा मेरे चैनल को। तो कोफ्तों को डाल लिया है, अब इसको धीमी आंच पर पंद्रह मिनट के लिए पकाएंगे। तो ऑलमोस्ट हमारी ग्रेवी भी पक चुकी है और कोफ्ते भी अच्छे से पक गए हैं। अब हम इसमें तड़का लगा लेंगे। तो हम तड़के के लिए पाँच से छः टेबलस्पून तेल डाल लेंगे। तेल के साथ साथ टू टीस्पून घी डाल लेंगे। घी डालने से टेस्ट भी अच्छा आएगा और खुशबू भी अच्छी आएगी। हाफ टी स्पून राई यानी मस्टर्ड सीड्स भी डाल लेंगे। तेल और घी दोनों अच्छे से गर्म हो चुके हैं। अब हम इसमें आधी कटी हुई प्याज डाल लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा करी पत्ता डाल लेंगे। प्याज को अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक रोस्ट कर लेना है। हमारी प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुकी है, ग्रेवी में डाल लेंगे। तो लीजिए गर्मा गर्म कट सर्व करने के लिए तैयार है। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।